हेलो डियर स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और आज हम लोग जो business finance है इसका चैप्टर नंबर टू स्टार्ट करते हैं। और चैप्टर नंबर टू जिसका नाम है वित्तीय नियोजन एवं पूंजीकरण। तो यहां से एक लॉन्ग क्वेश्चन थ्योरी का बनता ही बनता है। क्या होता है वित्तीय नियोजन? क्योंकि देखो जो व्यावसायिक वित्त होता है, मैंने पिछले वाले क्लास में भी आप लोगों के लिए समझाया था कि जो व्यावसायिक वित्त होता है वो जिस प्रकार से मानव का शरीर है उसमें रक्त का काम आ, होता है कि पूरी बॉडी के लिए ऊर्जा पहुंचाना, सारे कामों को संचालित करना, ठीक उसी प्रकार से जो हमारा बिजनेस होता है इसमें जो व्यावसायिक वित्त होता है या व्यवसाय में जो धन होता है उसका काम होता है कि समस्त व्यवसाय के क्रियाकलापों को विधिवत रूप से संचालित करना, सही से चलाना और कहीं ना कहीं पर ऐसे निर्णयों को लेना जिनके आधार पे कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं कम से कम खर्च पे अधिक से अधिक मुनाफा हो। ऐसी बनाई गई मजबूत योजना को ही, एक मजबूत प्लानिंग को ही हम क्या कहते हैं, वित्तीय नियोजन कहते हैं। अब पूंजीकरण का मतलब यहां पर सीधा सीधा यह है, पूंजीकरण ही दो शब्दों से मिलकर के बना है, पूंजी प्लस करण। पूंजी का मतलब क्या होता है, व्यवसाय में लगा हुआ धन क्या कहलाता है हमारा, पूंजी कहलाता है। अब करण का मतलब है कि कितनी करें, यानी पूंजीकरण में यह स्पष्ट रूप से बताया जाता है कि भाई एक बिजनेस को रन कराने में कितनी मात्रा में कैपिटल को लगाना है, यानी कितनी मात्रा में जो पूंजी है उसके लिए हम व्यवस्थित रूप से सेट करें जिससे कि हमारा व्यवसाय अच्छे से संचालित होता रहे और संचालित होने के साथ साथ में व्यवसाय में मुनाफा भी खूब हो। तो पहला जो टॉपिक हमारा निकल करके आता है वो यही आता है, वित्तीय नियोजन का अर्थ। ओके, अब यहां पर जब पेपर में लिखने के लिए आएगा तो इससे संबंधित पीडीएफ हम आप लोगों के लिए पहले ही दे चुके हैं, जो लोग ज्वाइन हैं। तो वित्तीय नियोजन का अर्थ जब भी पेपर में लिखने के लिए आएगा तो आप इस तरह से लिखेंगे कि वित्तीय नियोजन दो शब्दों से मिलकर के बना है, वित्तीय प्लस नियोजन। वित्त से आशय व्यवसाय में लगे हुए धन से है और नियोजन से आशय एक ऐसी योजना से है कि जो हमारे व्यवसाय में उपलब्ध धन है उसको कहां पर कितनी मात्रा में और कितने समय के लिए लगाया जाए जिससे कि हमारा कम से कम खर्च आए, कम से कम व्यय में हमें अधिक से अधिक परिणामों की प्राप्ति हो। तो इस प्रकार की जो मजबूत योजना बनाई जाती है उसी के लिए हम कहते हैं वित्तीय नियोजन। और वित्तीय नियोजन में क्या होता है कि सबसे ज्यादा ध्यान रखा जाता है अधिक से अधिक लाभ का। ओके, देखो प्रत्येक संस्था का मुख्य उद्देश्य अगर देखा जाए तो लाभ कमाना ही तो होता है। वो कहते हैं कि प्रथम सेवा द्वितीय लाभ हमारा उद्देश्य है। लेकिन अगर वास्तविक रूप से अगर देखा जाए तो कंपनियाँ व्यवसाय क्यों कर रही हैं भाई, क्या कारण है जो आप व्यवसाय में लगी हुई हैं? कोई कहता रहा है कि समाज सेवा कर रही हैं, कोई कहता रहा है उत्पादन कर रही हैं, कोई कहता रहा है कर्मचारियों कल्याण कर रही हैं। भाई ये बातें तो सब हैं ही हैं, लेकिन उसका मेन मकसद कहीं ना कहीं पर क्या होता है, अधिक से अधिक लाभ कमाना। चाहे हमारे अडानी जी हों, चाहे अंबानी जी हों, चाहे मुकेश जी हों, कोई भी हो, ये जितने भी इंडस्ट्री में बड़े-बड़े बिजनेस कर रहे हैं, बड़े-बड़े बिजनेसमैन हैं, इनका सीधा सा यार एक टारगेट होता है, वह होता है अधिक से अधिक लाभ कमाना। अब अधिक से अधिक लाभ कमाने के लिए इनको क्या करना होता है, वित्तीय नियोजन करना होता है। वित्तीय नियोजन में एक बात के पास में आ, मतलब बहुत बड़ी योजना होती है, वित्तीय नियोजन। ओके, इसमें इस तरह के डायग्राम को भी बना लेना। इसमें दो चीजें होती हैं, एक तो होता है स्वयं का धन, ओके, और एक होता है उधार लिया गया, इसे धन नहीं कहेंगे, इसे ऋण कहेंगे, ठीक है। लेकिन दोनों से जो जमा होता है वह क्या जमा होती है, रकम जमा होती है, ठीक है। इस पैसे को कहां पर लगाया जाए, कितनी कितनी मात्रा में लगाया जाए, कितने समय के लिए लगाया जाए, ये बहुत ही सोच समझकर निर्णय लेना क्या कहलाता है, हमारा वित्तीय नियोजन कहलाता है। तो इस प्रकार से एक बात तो बिल्कुल स्पष्ट है। क्या स्पष्ट है कि वित्तीय नियोजन से आशय उन समस्त कार्यों से है, उन समस्त क्रियाओं से है जिनके आधार पर लंबे समय तक लाभ कमाने के उद्देश्य से संस्था में उपलब्ध धन को ऐसे व्यवस्थित किया जाता है जिससे खर्च भी कम से कम आए और मुनाफा अधिक से अधिक हो। व्यवसाय में ना तो धन की कभी कमी पड़े और ना व्यवसाय में जो धन है वो फालतू पड़ा रहे। तो इस प्रकार की एक ऐसी मजबूती बनाई गई योजना को ही हम क्या कहते हैं, वित्तीय नियोजन कहते हैं। अब इसमें भी एक चीज और ध्यान में आ जाती है कि जब वित्तीय नियोजन किया जाता है तो ये स्वयं के धन का, उधार लिए गए ऋण का, इसका तो पूरा ध्यान रखना ही होता है। इस स्वयं वाले में एक बात और शामिल कर ली जाती है, जैसे कोई भी योजना अगर हम तीन माह के लिए बना रहे हैं या एक वर्ष के लिए बना रहे हैं, इस एक वर्ष में हमारा जो व्यवसाय है वो भी तो कुछ ना कुछ अर्न करेगा, तो उस व्यवसाय से आने वाली क्या इनकम या आय, ठीक है, आय को भी क्या कर देते हैं हम लोग, व्यवस्थित कर देते हैं। तो इस प्रकार से ये भी एक हमारी प्लानिंग के तहत ही होता है जिसके द्वारा कहीं ना कहीं पर वित्तीय नियोजन को अपनाया जाता है। अब आप मुझे लगता है श्योर हो गए होंगे कि भाई वित्तीय नियोजन क्या चीज है। तो वित्तीय नियोजन कुछ और नहीं, जो व्यवसाय में धन है या जहां जहां से आ सकता है या जितना रुपया पैसा है उसको एक सिस्टम से, एक क्रमबद्ध रूप से, एक सही तरीके से व्यवस्थित करना, ये चीज हमारी कहलाती है वित्तीय नियोजन। अब आइए चलते हैं भाई वित्तीय नियोजन के प्रकार कितने हैं, ठीक है।
बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत सरल भी है, एक दो बार पढ़ो। और ये टॉपिक छोटा भी है, ये पूरा चैप्टर इसी में एक ही क्लास में थ्योरी का हो जाएगा। और पहला चैप्टर हम पहले ही दे चुके थे। अब यहाँ पर हम बात करते हैं वित्तीय नियोजन के प्रकार का, ठीक है, वित्तीय नियोजन के प्रकार, ठीक। जो वित्तीय नियोजन के प्रकार हैं वो कितने हैं? तीन हैं। यहाँ पर एक, दो और तीन। वित्तीय नियोजन के तीन प्रकार हैं। कौन कौन सा है? एक तो है हमारा अल्पकालीन वित्तीय नियोजन, ठीक। दूसरा है हमारा मध्यकालीन वित्तीय नियोजन। देखो कितना सरल है, ओके, कुछ है ही नहीं इसमें। अल्पकालीन, मध्यकालीन और दीर्घकालीन, दीर्घकालीन वित्तीय नियोजन, ओके। चलिए, ये तीन टॉपिक हैं यहाँ पर, अल्पकालीन, मध्यकालीन और दीर्घकालीन वित्तीय नियोजन। अब यहाँ पर थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि अल्पकालीन जो होता है वो एक वर्ष के अंदर अंदर होता है। कब होता है? एक वर्ष से आ, कम समय के लिए। बस क्लियर हो गया। एक वर्ष से कम समय के लिए बनाई गई योजना हमारी कहलाती है अल्पकालीन वित्तीय नियोजन। अब इसमें क्या होता होगा? अरे कितने मात्रा में माल खरीद करके लाएं, कितने मात्रा में पूंजी पड़ाएं, कितनी मात्रा में पूरे वर्ष के लिए पैसा इन्वेस्ट करें, ये सारी बातें जिसमें होती हैं वह हमारा कहलाता है अल्पकालीन वित्तीय नियोजन। यानी एक वर्ष से कम समय के लिए तैयार की गई योजना को हम कहते हैं अल्पकालीन वित्तीय नियोजन, ठीक है। और दूसरा होता है हमारा मध्यकालीन वित्तीय नियोजन। इसमें एक वर्ष से तो अधिक होता है, अधिक किंतु पांच वर्ष से कम समय के लिए, ठीक है। एक वर्ष से अधिक किंतु पांच वर्ष से कम समय के लिए बनाई गई योजना को हम क्या कहते हैं? मध्यकालीन वित्तीय नियोजन कहते हैं। अब मध्यकालीन में बहुत सारी चीजें आती हैं जिनमें कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं एक लंबे समय के लिए धन लगाया जाता है, कोई नया माल खरीदा जाता है, कोई भी ऐसी प्रक्रियाएं की जाती हैं जिनमें कहीं ना कहीं एक वर्ष से तो समय अधिक लगता है, किंतु पांच वर्ष से टाइम कम लगता है। तो इस प्रकार की जो प्लानिंग्स होती हैं वो हमारी इसी में आती हैं, जिसका नाम है मध्यकालीन वित्तीय नियोजन के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर दो चीजें क्लियर हुई, अल्पकालीन वित्तीय नियोजन और मध्यकालीन वित्तीय नियोजन। इसमें ज़्यादातर पूंजी को ऐसा लगाया जाता है कि लगभग में पांच वर्ष तक हम क्या प्लान करेंगे, यानी पंचवर्षीय योजनाएं जो सरकार लाती थी उनमें भी पांच वर्ष तक की पूरी कार्य प्रणाली को आ, सेट किया जाता था, यानी योजनाएं बनाई जाती थी। ठीक इसी प्रकार से जो हमारी कंपनियां हैं उनमें ये सब किया जाता है। अब आता है दीर्घकालीन वित्तीय नियोजन। ये वह होता है जो पांच वर्ष से अधिक समय के लिए, समय के लिए। अब इसमें पांच वर्ष से अधिक समय कब तक का हो सकता है, कोई निश्चित नहीं होता है कि पांच वर्ष से ज्यादा टाइम कब तक लगेगा, इसका पहले से कोई भी पता नहीं होता है। तो याद करना वेरी सिंपल है, क्योंकि अल्पकालीन की जब बात करें तो एक वर्ष से के कम समय के लिए होता है, मैक्सिमम एक वर्ष के लिए होता है। मध्यकालीन की अगर हम बात करेंगे तो एक वर्ष से अधिक किंतु पांच वर्ष से कम समय के लिए होता है। और दीर्घकालीन की अगर हम बात करेंगे तो वो पांच वर्ष से अधिक समय के लिए होता है। इसमें बड़ी-बड़ी जो योजनाएं होती हैं वो शामिल होती हैं। तो इस तरह से भाई वित्तीय नियोजन आप समझ गए कि एक ऐसी योजना है जिससे जितना भी उपलब्ध हमारे पास पैसा है उसका हम सही से सदुपयोग कर सकें। ठीक है, और इसके लाभ जब पढ़ोगे और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। चलिए हम लाभ ही पढ़ाते हैं हम सबसे पहले। अगला हमारा टॉपिक आता है वित्तीय नियोजन के लाभ। ओके, और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। चलो शुरुआत करते हैं वित्तीय नियोजन के लाभ। आ जाओ यहां पर वित्तीय नियोजन के लाभ। देखो अगर लाभ समझ गए तो समझ लो इसका जो अर्थ है या जो पार्ट अभी निकला है वो और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, क्योंकि लाभों के आधार पे ही उद्देश्य बनते हैं जाकर के, लाभ या उद्देश्य मिलते जुलते ही होते हैं, कोई विशेष चेंजिंग नहीं होती है। तो यहाँ पर हम लाभ समझा रहे हैं और इन हेडिंग्स के बारे में तीन तीन चार चार लाइनें आपके लिए लिखनी है, लेकिन टू द पॉइंट हो, क्योंकि वहां पर कॉपी चेक करने में आप सोचते हो बना के लिख देंगे फिर नंबर बने बनाए ही मिलते हैं, और अगर आप वास्तव में टू द पॉइंट लिखेंगे, सही से लिखेंगे, तो आपकी जो मार्किंग है वैसी बहुत हाई होगी। और इतनी हेडिंग हम दे रहे हैं कहीं नहीं मिलेंगे। तो आइए, सबसे पहला जो होता है वित्तीय नियोजन का वह होता है अल्पव्ययी। अल्पव्ययी होना, इसको कम खर्चीला होना या कम खर्च आना ये भी कह सकते हैं। तो पहला जो लाभ होता है कि वित्तीय नियोजन का वो ये होता है कि इसमें जो खर्च होता है वो क्या होता है, कम से कम होता है। नंबर दो, जब खर्च कम होगा तो देखो लाभों में वृद्धि। हमारी जितनी भी हेडिंग्स होती हैं आ, उनमें सब एक दूसरे से जुड़ी हुई होती हैं, तो इजी रहती हैं याद करने में भी। अल्पव्ययी होना या कम खर्चे, कम खर्च होना लिखो, कतई शुद्ध भाषा में आओ, कम खर्च होना, ओके, या खर्चा कम होना, ये लिख देना पहला लाभ। दूसरा लाभ है लाभों में वृद्धि। नंबर तीन, व्यवसाय की निश्चित सफलता। जो लोग वित्तीय नियोजन को अपनाते हैं उनके लिए व्यवसाय में 100% सफलता मिलती ही मिलती है, बचती नहीं है, 100% उनके लिए सफलता मिलती है। ओके, और नंबर चार, व्यवसाय का सफल संचालन, ये भी इसका एक लाभ है। जो लोग वित्तीय नियोजन को अपनाते हैं उनका व्यवसाय सफल संचालन का मतलब समझ रहे हो, जो जैसे व्यापार करना है वैसे ही व्यापार होता रहेगा, उसमें कोई रुकावट नहीं आएगी, कहीं पर धन की कमी नहीं पड़ेगी, धन भी फालतू नहीं रहेगा। तो इस प्रकार से व्यवसाय का सफल संचालन भी इससे होता है। नंबर पांच, धन की पर्याप्तता। धन की पर्याप्तता का मतलब सीधा सीधा यह है कि पर्याप्त मात्रा में जो धन है वो भी लगातार बना रहे बिजनेस में, जिससे कि कहीं पर भी अगर जरूरत पड़े तो व्यवसाय में समस्या ना आए। ठीक है, और छठा जो लाभ है, व्यवसाय का विकास। ठीक, व्यवसाय का विकास। व्यवसाय का विकास का मतलब सीधा सा यहां पर यह है कि जितना भी हम अपने बिजनेस के लिए डेवलप कर सकते हैं, जितना भी अपने व्यवसाय को हम आगे बढ़ा सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें हमारे कहीं ना कहीं वित्तीय नियोजन के द्वारा ही होती हैं। तो वित्तीय नियोजन को अगर आप अपनाते हो तो व्यवसाय का क्या होता है, डेवलपमेंट भी होता है। सातवां, पूंजी पर अधिक आय की दर, इसे हम ए आर आर भी कहते हैं, एवरेज रेट ऑफ रिटर्न। यानी सब लोग जो और भी लोग व्यापार कर रहे हैं वो सब लोग कमा रहे हैं अपने व्यवसाय में दस परसेंट और आपकी कंपनी कमा रही है बारह परसेंट, तो यहाँ कितनी ज़्यादा कमा रही है, टू परसेंट। ये इसीलिए कमा रही है क्योंकि आपका जो वित्तीय नियोजन है, financial planning है, वो बहुत अच्छी बनी हुई है, तभी तो पूंजी पर आय की जो दर है वो कैसी है, अधिक है। और अगला आठवां, भविष्य की सफल योजनाएं। भविष्य की सफल योजनाएं का मतलब यहां पर सीधा सा यह है कि बिजनेस जो हम कर रहे हैं भविष्य में हम कितने सफल होंगे, इस बात को लेकर के चलते हैं, इसको कहते हैं भविष्य की सफल योजनाएं। यानी जो हमारी प्लानिंग्स हैं वो फ्यूचर में हमारी कितनी होंगी, कैसे करके एडजस्ट होंगी, ये सब चीज़ें हम लेकर के चलते हैं। नवा नंबर, प्रतिस्पर्धा का सामना। सामना कहते हैं कि कंपटीशन है उसको फेस करना, उससे आगे निकलना, कंपटीशन में भी रुकना नहीं, तो ये चीज़ हमारी कहलाती है प्रतिस्पर्धा का सामना। यानी कहीं पर भी बहस होती है, कुछ भी होता है, कंपटीशन होती है, आ, कई कंपनियां ऐसी प्रोडक्ट लेकर के आती हैं कि वो कोई कहता कि मेरा अच्छा है, कोई कहता मेरा अच्छा है। तो अगर वित्तीय नियोजन आपका मजबूत है तो वो प्रतिस्पर्धा का सामना कराने में कहीं ना कहीं आपका पूर्ण रूप से सहयोग करेगा, लाभ प्रदान कराएगा। दसवें नंबर पर है व्यवसाय की अधिक प्रसिद्धि। एक कहावत आपने सुनी होगी कि होनहार बिरबान के हो चीकने पात, यानी जो पौधे हुस्नदार होते हैं, अच्छे होते हैं, अच्छी प्रोग्रेस करने वाले होते हैं, उनके जो पत्ते होते हैं वो छोटे से ही, जब वो छोटे से होते हैं तब से ही चमकदार होते हैं, चिकने होते हैं, चौड़े होते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर है कि व्यवसाय की अधिक प्रसिद्धि हो जाती है। यानी यहाँ पर जब बिजनेस में सारी चीज़ें जो क्रियाकलाप हो रहे हैं वो सफलतापूर्वक जब संचालित होते हैं तो कहीं ना कहीं पर व्यवसाय की ख्याति भी बढ़ती है। तो ये दस लाभ हमने बता दिए। हालांकि हेडिंग्स जो आपको मिलेंगी पीडीएफ में वो और ज़्यादा भी होंगी, तो इन सब के लिए कहीं ना कहीं पर आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसके बाद मैं अगला टॉपिक में कराता हूँ। चलिए आगे चलते हैं और अब इसके बाद में अगला टॉपिक जो हमारा निकल करके आता है कि वित्तीय नियोजन तो हम अपनाएंगे, लेकिन उसको अच्छा कब कहेंगे, यानी एक अच्छी वित्तीय योजना में कौन-कौन से गुण होने चाहिए। इसके लिए हम यहाँ पर अभी आपके लिए बताते हैं। क्या लिखेंगे, एक अच्छी वित्तीय योजना के गुण। यहां पर चलते हैं, एक अच्छी वित्तीय योजना के गुण। पहली चीज है यहां पर सरलता। ठीक, यानी वित्तीय योजना जो हो वो कैसी होनी चाहिए, सरल होनी चाहिए। सरल का मतलब है आसान आ, बनी हुई होनी चाहिए। नंबर दो, कम खर्चीली, यानी जो योजना अपनाएं ऐसा ना हो कि उसमें खर्च बहुत आता हो। ठीक, कम खर्चीली। नंबर तीन, यहां पर जो आता है वह आता है व्यवसाय के लिए उपयोगी, जिसमें ये सब गुण होंगे उसी के लिए अच्छी वित्तीय योजना कही जाएगी। अभी हम बताते चल रहे हैं, आप लिखते हुए आ, समझते हुए चलेंगे। और यहाँ पर चौथे नंबर पे धन की उचित मात्रा।
यानी जो वित्तीय नियोजना अच्छी कहलाई जाएगी वो तभी कहलाई जाएगी जब धन की उसमें क्या उचित मात्रा हो, ना कम हो और ना ज़्यादा हो। तो वो मात्रा कैसी होगी? उचित मात्रा होगी। ठीक है। नंबर पाँच, पूंजी में उत्पादकता। पूंजी में उत्पादकता का मतलब सीधा सीधा है ये है, यानी कैपिटल बिजनेस की ऐसी होनी चाहिए जो प्रोडक्टिविटी हो, जिसमें यानी कहीं ना कहीं उत्पादन अच्छे स्तर का हो रहा हो, और पूंजी से अगर उसका हम अनुपात निकालें तो वो आ, मतलब बढ़कर के आए अदर कंपनियों से। तो पूंजी में क्या होनी चाहिए? उत्पादकता होनी चाहिए। ठीक है। और छठे नंबर पे पर्याप्त तरलता। पर्याप्त तरलता का मतलब है कि जो पैसा है वो कैश में भी हाथ में रहना चाहिए। पर्याप्त का मतलब है उतना कि जितने भुगतान हमको करने हैं और दूसरों से मिलने हैं उन सबको मिला करके जो कैश है वो कम ना पड़ने पाए कहीं पर भी। तो पर्याप्त क्या कहेंगे इसके लिए? तरलता कहेंगे। ठीक है। और सातवें नंबर पे हमारा है आ, हानि की कम संभावना, यानी जो आ, हमारी अच्छी वित्तीय योजना होगी उसमें लॉस का कोई भी विकल्प नहीं होना चाहिए कि नहीं लॉस हो जाएगी, उसमें हानि की संभावनाएं कम से कम होनी चाहिए, यानी हानि नहीं होनी चाहिए, ये कह सकते हैं। ठीक है। और आठवें नंबर पे व्यवसाय पर पूर्ण नियंत्रण। ठीक, व्यवसाय पर पूर्ण नियंत्रण का मतलब यहाँ पर सीधा सा ये है कि बिजनेस पे पूरी मात्रा में क्या होना चाहिए, कंट्रोल होना चाहिए। कहीं पर भी ये नहीं होनी चाहिए कि नहीं व्यवसाय में हमारा आ, जो है इधर उधर के जो कंपटीटर हैं, दूसरी कंपनियां हैं, वो हमसे आगे निकलती चली जा रही हैं और हमारा बिजना जो बिजनेस है वो एकदम नीचे ग्राफ गिरता चला जा रहा है, तो हम उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। व्यवसाय पर कैसा होना चाहिए, पूर्ण नियंत्रण होना चाहिए। और नौवें नंबर पे कम से कम धन में अधिक कार्य। इसका ये मतलब है सीधा कि जितना भी हम बिजनेस कर रहे हैं कम से कम धन में अधिक से अधिक कार्य हमारा निकल करके आना चाहिए। इसको हम कहते हैं कम से कम धन में अधिक से अधिक कार्य का होना। ठीक है। और अगला है दसवें नंबर पे कम समय में व्यवस्था। अगर वित्तीय नियोजन वास्तव में अच्छा, उसके लिए कहेंगे पैसे की जरूरत पड़ी तुरंत व्यवस्था हो जाए, तो इसके लिए कहेंगे कि कम समय में वित्तीय व्यवस्था। तो एक अच्छी वित्तीय योजना के गुण आपने देख लिए, जिसमें सरलता हो यानी हम आसानी हो, जिसमें बनाने में कम खर्चीली हो, व्यवसाय के लिए उपयोगी हो, धन की उचित मात्रा जिसमें बनी रहे, पूंजी में उत्पादकता हो, पर्याप्त तरलता हो जिसमें हानि की कम संभावना हो, व्यवसाय पर पूर्ण नियंत्रण हो, कम से कम धन में अधिक कार्य चल जाए, कम समय में व्यवस्था हो जाए, जिसमें ये सारे गुण होते हैं, उसके लिए हम कहते हैं एक अच्छी वित्तीय योजना। अब हम आपके लिए समझाएंगे कि वित्तीय योजना को प्रभावित करने वाले घटक, बहुत इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है जो मैं आप पढ़ा रहा हूं, वित्तीय योजना को प्रभावित करने वाले घटक। ओके, तो अब हम आपके लिए यहाँ नया टॉपिक लेकर के आते हैं, वित्तीय नियोजन को प्रभावित करने वाले घटक। इसका सीधा सा मतलब यह है कि वित्तीय नियोजन का जो प्रभाव है वो किन किन बातों से पड़ता है। जैसे वित्तीय नियोजन हमको अपनाना है, वित्तीय नियोजन क्या है यार, रुपए पैसे की एक योजना ही तो है। रुपए पैसे की योजना अपनानी है तो हम किन किन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे जिससे कि हमको शीघ्र सफलता मिले। तो पहला जो इसका पार्ट होता है, पहला घटक होता है, घटक लिख के आ जाए या कभी तत्व लिख के आ जाए तो आप क्या लिखोगे, व्यवसाय की प्रकृति। यानी व्यवसाय की प्रकृति का मतलब व्यवसाय का नेचर कैसा है, यानी किस तरह का व्यापार है। कहीं ऐसा व्यापार है जिसमें उधारी बहुत ज़्यादा होती है तो अधिक धन की आवश्यकता पड़ेगी, जिसमें सब माल नकदी बिकता है तो भाई पैसा आता रहेगा लगातार। तो पहली चीज़ ये देखी जाती है व्यवसाय की प्रकृति। दूसरे नंबर पे देखा जाता है व्यवसाय का आकार। ठीक, व्यवसाय का आकार का मतलब है कि कितना बड़ा बिजनेस है, उसी के बेस पे तो हम वित्तीय नियोजन करेंगे, उतनी मात्रा का हम निर्धारण करेंगे। और नंबर तीन होता है व्यवसाय की स्थिति। व्यवसाय की स्थिति का मतलब यहाँ पर सीधा सा ये है कि उसकी पोजीशन कहाँ पर है, बैंकों के पास में है, बैंकों से दूर है, हैं, उधार नगद वाली जगह है, कैसी जगह है, तो ये चीज़ स्थिति में आ जाती है। तो आ, चौथे नंबर पे होती है हानि की संभावना। ओके, जहां पर हानि की कम संभावना होती है वहां पर धन की कम आवश्यकता होती है, जहां पर हानि की ज़्यादा संभावना होती है वहां अधिक धन लगा करके लाभ कमाया जाता है। ओके, क्योंकि ज़्यादा मात्रा में धन है, हर व्यक्ति नहीं लगा सकता, इस कारण से हानि की संभावना भी जो हमारा वित्तीय नियोजन है इसके लिए प्रभावित करती है कहीं ना कहीं। ठीक है, और अगला है पांचवें नंबर पे पूंजी की लागत। अगर पूंजी की लागत कम आ रही है तो हम अधिक पूंजी की व्यवस्था कर सकते हैं, और पूंजी की लागत अगर बहुत ज़्यादा अधिक आ रही है तो हमको कम से कम पूंजी में अपना काम चलाने का पूरा पूरा प्रयास करना पड़ेगा। ठीक है, और नंबर छठा, व्यवसाय की आय। व्यवसाय की आय का सीधा सा मतलब है कि हम बिजनेस में कितनी अर्निंग कर सकते हैं, कितनी इनकम कर सकते हैं, तो वो चीज़ हमारी व्यवसाय की किसमें आएगा, आय में आएगा। ठीक है, और सातवें नंबर पे है लोच का गुण। लोच के गुण का मतलब सीधा सीधा है कि, आ, कि जितना चाहे बिजनेस को बढ़ा लें, जितना चाहे बिजनेस को घटा लें, इसके लिए हम कहते हैं लोच का गुण। तो लोच के गुण में ये बात विशेष रूप से होती है कि जिन बिजनेसों को घटने और बढ़ने के अवसर मिलता रहता है उनको, आ, उतने आ, ही मात्रा में धन की कम या अधिक की आवश्यकता महसूस होती है। तो ये चीज़ वित्तीय नियोजन के लिए भी प्रभावित करता है, यानी धन की व्यवस्था की मात्रा को प्रभावित करता है। और आठवें नंबर पे है बाजार की स्थिति। <clears throat> बाजार की स्थिति का मतलब है कि वहाँ का मार्केट कैसा है, इस पर भी वित्तीय नियोजन प्रभावित होता है। तो वहाँ का जो मार्केट है वो कैसा है, नगद मार्केट है, उधार मार्केट है, किस तरह का है। ठीक है, तो ये बाजार की स्थिति भी। और नौवें नंबर पे प्रबंधकों की इच्छा। देखिए बहुत कुछ डिपेंड करता है जो मैनेजर्स होते हैं उनकी इच्छा पर। तो प्रबंधकों की इच्छा कैसी है, इस पर भी वित्तीय नियोजन जो होता है वो प्रभावित होता है। ओके, और दसवें नंबर पे है वित्तीय व पूंजी बाजार की दशाएं। ठीक, वित्तीय व पूंजी बाजार की दशाएं। यहाँ पर वित्तीय व पूंजी बाजार का सीधा सा मतलब यहाँ पर यह है कि जो हमारा फाइनेंशियल है मार्केट और स्टॉक मार्केट है, उनकी जो दशाएं हैं वो कैसी हैं, यानी उनकी स्थिति कैसी है। तो इन सब कारणों से आपको जो पूंजी के लिए आप प्रबंध कर रहे हैं, जो पूंजी की प्लानिंग कर रहे हैं, उसकी मात्रा प्रभावित होती रहती है। यानी कुछ चीज़ों में हमको ज़्यादा धन की ज़रूरत पड़ेगी और कुछ में हमें कम की धन आवश्यकता पड़ेगी। अब इस चैप्टर से एक टॉपिक और है, पूंजीकरण किसे कहते हैं। ठीक है, ये बहुत बार पूछा जाता है। तो देखो भैया पूंजीकरण का मतलब क्या है, अगला टॉपिक हमारा आ गया इस चैप्टर का, क्योंकि इसमें दो चीज़ें शामिल थीं। क्या था, एक वित्तीय नियोजन और दूसरा पूंजीकरण। अब हम बात करते हैं क्या, पूंजीकरण। पूंजीकरण का सीधा सा मतलब है कि किसी भी व्यवसाय में कितनी अंश पूंजी है, कितनी समता अंश पूंजी, कितनी पूर्वाधिकार अंश पूंजी, कितनी ऋण पूंजी, ठीक, इन सभी का योग करके पूंजी की मात्रा निर्धारित करना क्या बनता है जाकर के? पूंजीकरण बनता है। तो पूंजीकरण जहां कहीं पर भी शब्द लिख मिल जाए, आप इतनी बातों को याद रख लिए कि समतांश पूंजी, पूर्वाधिकारांश पूंजी, ऋण पूंजी और पूंजी की मात्रा को निर्धारित करना ही यहां पर एक प्रकार से क्या कहलाता है? पूंजीकरण कहलाता है। ओके, और इनके द्वारा जो समस्त पूंजी लगी हुई है उसका हम करेंगे क्या? योग। इसका विशेष रूप से ध्यान रखना, यानी कितनी समतांश पूंजी है, कितनी पूर्वाधिकार है, कितनी ऋण पूंजी है, पूंजी की मात्रा को निर्धारित करना या इसका योग करना, योग करके स्पष्ट करना, योग करके स्पष्ट करना क्या कहलाता है आपका? पूंजीकरण कहलाता है। अब ये सब चीजें पूंजीकरण में शामिल हैं। अब बात करते हैं हम पूंजीकरण के सिद्धांत। ठीक है, पूंजीकरण के सिद्धांत बहुत इंपॉर्टेंट है। पूंजीकरण तो बहुत सरल है, जो हम पीडीएफ नोट्स देंगे उनसे तुरंत तैयार हो जाएगा और इंपॉर्टेंट भी बहुत है। अब पूंजीकरण के जो सिद्धांत हैं वो दो ही हैं। पूंजीकरण के सिद्धांत दो हैं, क्या क्या है? पहला है लागत का सिद्धांत, लागत का सिद्धांत। दूसरा है हमारा आय का सिद्धांत। ये सिद्धांत क्या होते हैं? सिद्धांत नियम, कायदे, कानून और बहुत सारी चीजें होती हैं जिनके द्वारा हम कहीं ना कहीं उनका पालन करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर पूंजीकरण के सिद्धांत दो हैं, एक तो हमारा लागत का सिद्धांत है, दूसरा हमारा आय का सिद्धांत है। लागत का सिद्धांत इस बात पर जोर देता है कि कौन-कौन सी पूंजी और कितनी-कितनी मात्रा में हम लगाएं जिससे कि हमारी लागत कम से कम आए। ओके, और पूंजी जितनी हम चाह रहे हैं उतनी एकत्रित हो जाए, इसको हम कहते हैं लागत का सिद्धांत। जो हमारा आय का सिद्धांत है वो हमारा ये कहता है कि पूंजी तो जितनी चाहे उतनी लगाए, जितनी आवश्यकता उतनी हम लगा देंगे, लेकिन अधिक से अधिक आय कैसे करके होगी, कितनी मात्रा में होगी, इसके लिए हम कहते हैं पूंजी की आय का सिद्धांत। ठीक है, तो अधिक से अधिक आय कमाना हर संस्था का उद्देश्य होता ही है। ठीक है, और इसके साथ में जो पूंजीकरण है वो दो प्रकार के होते हैं। तो पूंजीकरण के सिद्धांत हो गए, आगे होता है पूंजीकरण के प्रकार। ठीक, पूंजीकरण के प्रकार भी दो हैं, कौन-कौन से हैं? अल्प पूंजीकरण, अल्प पूंजीकरण, ठीक है। दूसरा होता है हमारा अति पूंजीकरण, ठीक। अब ये अल्प पूंजीकरण और अति पूंजीकरण, इसका मतलब क्या होता है? अल्प पूंजीकरण का मतलब है कि सीधे समझो कि सामान्य आय से, सामान्य आय से अधिक आय हो तो समझ लो कि अल्प पूंजीकरण है। और सामान्य आय से कम आय हो, कैसी हो, कम आय हो, तो वो हमारा क्या है, अति पूंजीकरण है। अब पता कैसे चलेगा? मार्केट में सभी लोग दस परसेंट कमा रहे हैं, ठीक, तो ये हमारी क्या है, नॉर्मल रेट है, एन आर है। आप क्या कमा रहे हो, एक बार बारह परसेंट, एक बार आठ परसेंट। जब आप आठ परसेंट कमा रहे हो, इसका मतलब है कि आपके व्यवसाय में पूंजी ज़्यादा लग गई है। उसको कम कर दोगे तब भी आप आठ परसेंट कमाते रहोगे, यानी फालतू पूंजी लगी हुई है, तो इसे कहते हैं अति पूंजीकरण। और यहाँ पर जो अल्प पूंजीकरण में क्या होता है कि तुम सब कमा रहे हैं दस परसेंट, तुम कमा रहे हैं बारह परसेंट, इसका मतलब है कि तुम पूंजी और लगाओ अपने बिजनेस में, तुम्हारी पूंजी और लगाने से तुम्हारी इनकम है वो और बढ़ेगी, क्योंकि दूसरों से तुम अभी ज़्यादा कमा रहे हो। तो इतना ही पूछा जाएगा इसमें, और इसके पीडीएफ नोट्स आपके लिए पेड क्लास में ही मिलेंगे। तो कैसा लगा आज का क्लास ज़रूर बताना, और इसमें न्यूमेरिकल्स भी हैं, वो हम आ, जो हमारे पेड क्लास हैं उनमें हो रहे हैं। तो कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।